इसके पहले आप हमारे वीडियो में देख सकते हैं कि प्रॉफिट लॉस के पहले भी हमने समझाया कि कैसे क्वेश्चन सॉल्व किए जाते हैं। आज लॉस के प्रश्न नंबर पाँच पे चलते हैं। प्रश्न नंबर पाँच क्या है? एक अटैची को पाँच सौ पचास रुपये में बेचने से एक दुकानदार को बारह प्रतिशत की हानि होती है। मतलब सिंपल सी बात कह रहा है कि अगर एक अटैची दुकानदार कोई बेच रहा है तो वो अगर साढ़े पाँच सौ बेचेगा, मतलब एसपी, एसपी कितना दिया है, एसपी साढ़े पाँच सौ रुपये, ठीक है, और लॉस भी हो रहा है उसको बारह परसेंट की, ठीक है, बारह परसेंट का उसको घाटा हो रहा है। बारह परसेंट लाभ कमाने के लिए उसका विक्रय मूल्य कितना होगा? मतलब अगर उसको प्रॉफिट कमाना है, वो दुकानदार चाहता है कि मुझे प्रॉफिट हो जाए बारह परसेंट, ठीक है, तो एसपी कितना होगा ये पूछ रहा है। भाई पहले तो अगर सीपी होगा तभी पता चलेगा, तभी तो हम लोग बता पाएंगे कि उसको लाभ पाने के लिए कितना रुपया रखना पड़ेगा। तो सीपी पहले पता करेंगे। तो सीपी का फॉर्मूला इससे पहले हमने बताया है, CP equal to SP upon hundred plus या माइनस इंटू हंड्रेड। तो यहाँ पे एसपी की जगह क्या डाल देंगे, साढ़े पाँच सौ, और नीचे सौ माइनस बारह, सौ माइनस बारह इंटू सौ, यानी कि साढ़े पाँच सौ इंटू एटी एट इंटू सौ, यानी कि जो हमारा सीपी आएगा, सीपी वो कितना आएगा, इलेवन फाइव जा पीछे का जीरो, इलेवन एट जा और टू फोर जा टू फिफ्टी जा, टू जा ट्वेंटी फाइव जा, टू वन जा टू ट्वेंटी फाइव जा। सीपी हमारा आया twenty five into twenty five यानी कि छः सौ पच्चीस रुपया। छः सौ पच्चीस रुपये में वो अटैची दुकानदार को पड़ी थी, ठीक है, छः सौ पच्चीस रुपये में। तो अब उसको बारह परसेंट का लाभ चाहिए, तो वो कितने रुपए में बेचेगा, तो छः सौ पच्चीस का हम लोग बारह परसेंट निकाल देंगे, यानी कि पच्चीस, पच्चीस चौके चार एक कम चार तिया, यानी कि पचहत्तर रुपया। पचहत्तर रुपया क्या करेंगे, सीपी में जोड़ लिया जाएगा तभी तो एसपी आएगा। एसपी इक्वल टू छः सौ पच्चीस प्लस पचहत्तर, यानी कि छः सौ पच्चीस यानी कि सात सौ रुपये में अगर वो बेचेगा अटैची को, अगर वो सात सौ रुपये में बेचेगा दुकानदार, तो उसको बारह प्रतिशत का लाभ होगा। ऐसे क्वेश्चन में आप सबसे पहले सीपी निकालिए, उसके बाद आप लोग उसको जितना परसेंट उसको डिजायबल है उतना आप लोग परसेंट निकाल दीजिए, कितना रुपया बनता है परसेंट पे, और उसके बाद सीपी में उसको जोड़ लीजिए, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। प्रश्न नंबर छह क्या कह रहा है, एक साइकिल पंद्रह सौ साठ रुपये में बेचने से एक व्यापारी को नौ परसेंट की हानि होती है। मतलब वो एसपी जो है, एसपी कितना है, एसपी पंद्रह सौ साठ है, ठीक है, और उसको लॉस कितना हो रहा है, नाइन परसेंट का, ठीक है। तो पाँच परसेंट लाभ कराने के लिए, मतलब उसको प्रॉफिट कितनी इच्छा है, पाँच परसेंट की इच्छा है कि वो प्रॉफिट कमा ले, ठीक है, तो उसका एसपी कितना होगा, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। सबसे पहले तो हम लोग सीपी पता करेंगे, सीपी इक्वल टू पंद्रह सौ साठ अपॉन नाइन्टी वन, क्योंकि सौ में से नौ माइनस कर दिया, इंटू हंड्रेड, यहाँ पे माइनस किया थर्टीन सेवन जा और थर्टीन वन जा थर्टीन, पीछे हो गया टू, और यहाँ पे थर्टीन टू जा वन ट्वेंटी, ठीक है। तो सीपी कितना आया, One two zero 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 upon seven, बारह हज़ार अपॉन सेवन, ये सीपी आया, इसको इधर ही रख लेंगे। हमको इच्छा कितनी है पाँच परसेंट की, इसको डिवाइड नहीं करेंगे बेटा, अभी आगे करेंगे। इच्छा कितनी है पाँच परसेंट लाभ की, तो हम लोग क्या करेंगे बारह हज़ार upon seven into five upon hundred, ठीक है, ये जीरो से जीरो कट गया, यानी कि कितना आया बारह पच्चीस साठ, पीछे का एक जीरो, छः सौ अपॉन सात, ठीक है। ये हमको प्रॉफिट जोड़ना पड़ेगा एसपी के लिए, तो एसपी यानी कि ये सीपी में जुड़ जाएगा जितना पाँच परसेंट प्रॉफिट की लाभ है, तो बारह हज़ार अपॉन सात प्लस छः सौ अपॉन सात, दोनों के नीचे सात सात है, यानी कि बारह हज़ार छः सौ भागे सात, ये हो गया, ये इधर कटा अट्ठारह सौ, यानी कि एसपी कितना आया अट्ठारह सौ रुपीस। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, प्रश्न नंबर सात पे भी चलते हैं। क्या कह रहा है, एक घड़ी को आठ प्रतिशत तथा दस प्रतिशत लाभ से बेचने पर दोनों विक्रय मूल्यों में अंतर छह रुपया है, ठीक है। तो घड़ी का क्रय मूल्य पूछ रहा है, तो मान लो हमको सीपी पूछ रहा है, ठीक है, तो सीपी कितना है, CP one equal to, CP को वन को मानेंगे, सीपी को एक्स मान लेते हैं, ठीक है, उसका आठ प्रतिशत लाभ है, मतलब कि आठ अपॉन हंड्रेड, यानी कि सीपी वन कितना हुआ eight x upon hundred. CP ये क्या है S P one, C P two, यानी कि इसको भी एक्स मान लेंगे, x into ten upon hundred, यानी कि टेन एक्स अपॉन हंड्रेड, ठीक है। अब क्या कह रहा है, दोनों के विक्रय मूल्यों में अंतर छह रुपए का, ये क्या आया विक्रय मूल्य, ये एस पी वन, ये एस पी टू, और सी पी हमने क्या माना था, एक्स माना था, तो इसके दोनों का अंतर कितना आ रहा है, ten x upon hundred minus eight x upon hundred equal to छः रुपये, छः रुपये दोनों के अंतर आ रहा है। यहाँ पे एलसीएम सेम ही है, यानी कि सौ upon two x equal to छः, यहाँ उधर गया एक्स इक्वल टू छः सौ अपॉन टू यानी कि तीन सौ, और एक्स क्या माना था, x equal to C P, C P equal to तीन सौ रुपीज़ हमारा आंसर होता है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, और इसको वेरीफाई करने के लिए आप देख सकते हो, वेरीफाई करना है तो क्या करिए, तीन सौ का आप आठ परसेंट निकालें, ठीक है, यानी कि चौबीस आया, और तीन सौ का आप दस परसेंट निकालें यानी कि तीस आया, और इन दोनों का अंतर कितना आया छः, यानी कि हमारा आंसर बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, प्रश्न नंबर आठ पे चलते हैं। एक घड़ी विक्रेता ने सात सौ बीस रुपए की दर से दो घड़ियां बेची, मतलब यहाँ पे घड़ी बेचने की बात हो रही है, मतलब एसपी, तो एसपी ऑफ टू वॉचेस, ठीक है, यानी कि कितनी हुई सात सौ बीस इंटू टू यानी कि चौदह सौ चालीस, ये हो गया एसपी की बात हो रही है, ठीक है। अभी हमको क्या कह रहा है, उसमें से एक घड़ी को बीस प्रतिशत लाभ पर और दूसरे प्रति, दूसरे घड़ी को दस प्रतिशत हानि में बेची, ठीक है, तो मतलब CP, CP of first watch यानी कि एसपी 720 अपॉन लाभ में बेची यानी कि 120 इंटू सौ, जीरो से जीरो बारह एक कम बारह छक्के, यानी कि सीपी ऑफ फर्स्ट वॉच कितने की पड़ी थी, पहली वॉच कितने की पड़ी थी उसको, छह सौ रुपये की पड़ी थी। ठीक है, सीपी ऑफ फर्स्ट वॉच, ठीक है, और CP of second watch equal to उसने दस प्रतिशत हानि पे यानी कि सात सौ बीस अपॉन दस प्रतिशत हानि, हानि कितना हुई, आ, मतलब कि नब्बे इंटू सौ, एक जीरो से एक जीरो कट गया और थ्री जा थ्री ट्वेंटी फोर जा थ्री वन जा थ्री एट जा, यानी कि सीपी ऑफ सेकंड वॉच कितने की पड़ी उसकी, आठ सौ रुपये की। ठीक है, अब दोनों का CP, CP of two watches equal to आठ सौ प्लस छः सौ यानी कि चौदह सौ रुपये। ठीक है, अब यहाँ बात क्या कह रहा है, चौदह सौ चालीस रुपये में उसने दोनों वॉच बेची और उसकी खरीदी दोनों वॉच को अगर ला, हानि लाभ मिला दिया जाए दोनों प्रतिशत तो उसको चौदह सौ रुपये की पड़ी। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन में क्या कह रहा है, मतलब कि प्रॉफिट कितना हुआ, प्रॉफिट इक्वल टू चौदह सौ चालीस माइनस चौदह सौ यानी कि चालीस रुपये का क्या हुआ बेटा, प्रॉफिट हुआ। ठीक है, लेकिन हमको यहाँ तो चालीस रुपये प्रॉफिट से तो पूछ नहीं रहा है, हमको तो पूछ रहा है प्रॉफिट परसेंट। तो प्रॉफिट परसेंट का फॉर्मूला हमने बताया हुआ है, आप हमारे वीडियो को देख सकते हैं। प्रॉफिट परसेंट के लिए हम प्रॉफिट परसेंट के लिए क्या करते हैं, प्रॉफिट की जगह प्रॉफिट अपॉन सीपी कितना लिखें, सीपी यही बात है कि सीपी कितना लिखें, चौदह सौ लिखेंगे। कितना लिखेंगे बेटा, चौदह सौ लिखेंगे इंटू सौ, दो जीरो से जीरो कर गया, सेवन टू सेवन जा टू ट्वेंटी जा। ठीक है, यहाँ पे ट्वेंटी अपॉन सेवन आ रहा है, लेकिन इसको हम लोग इतने परसेंट में भी छोड़ सकते हैं, लेकिन हमको और भी आगे करके देख सकते हैं। सेवन को ट्वेंटी से सेवन टू जा फोर्टीन बचा सिक्स। ठीक है, तो यहाँ पे ये जो सेवन है यहाँ आ जाएगा और ये टू यहाँ आ जाएगा और सिक्स यहाँ आ जाएगा। इतने परसेंट का उसको क्या हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है। ठीक है, प्रॉफिट परसेंट कितना हुआ, इतना हुआ। ठीक है।